Hello guys, welcome to our channel Loki Hood. आज की वीडियो रिलेटेड है Netflix की एक प्रॉब्लम से। तो दरअसल Netflix में बहुत सारे यूज़र्स को ये प्रॉब्लम आ रही है कि लिखा रहा है update your payment information to continue, ऐसा कुछ लिखा रहा है जब भी वो पेमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मुझे भी सेम प्रॉब्लम आ रही थी। मैं अपने Netflix अकाउंट को मतलब इस मंथ की पेमेंट करने की कोशिश कर रहा था और ऐसा लिखा रहा था। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए आज की वीडियो में बताऊंगा। तो कभी-कभी कुछ ग्लिच आ जाता है जिसके कारण ये प्रॉब्लम आती है। तो आज की वीडियो में एक मेथड है उसको अप्लाई कीजिएगा जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दरअसल मेरी भी उस मेथड से प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी। अगर उस मेथड से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी तो मैं आपको दूसरा मेथड बताऊंगा अगली वीडियो में। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो हम आ गए अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, अपने जो प्ले स्टोर ऐप है उसको ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पे हमें अपने ऐप को सर्च कर लेना है। यहाँ पे से आप देख सकते हो ऐप को सर्च कर लिया। यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन दिख रहा है तो अपडेट जरूर कर लीजिएगा। अगर अपडेट का ऑप्शन नहीं दिखेगा तो एक बार अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल कीजिएगा ऐप को। इसके बाद सेटिंग है उसको ओपन कर लेना अपने डिवाइस में। सेटिंग ओपन करने के बाद कनेक्शन एंड शेयरिंग पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद reset WiFi mobile network and Bluetooth का ऑप्शन देखेगा हमें। तो यहाँ पे हम इनको रीसेट कर लेना है। रीसेट करने से कभी-कभी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो यहाँ से बैक आ जाना है। तो बैक आने के बाद कुछ और इम्पोर्टेंट स्टेप है जिसके बाद आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। ऐप्स में आ जाना है। ऐप्स में आने के बाद यहाँ पे मैनेज ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे इस पर क्लिक कर देते हैं हम। इस पर क्लिक करने के बाद राइट साइड पे हमें थ्री डॉट्स दिखेंगे, इन पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा रीसेट ऐप प्रीफरेंसेस का, इस पर क्लिक करना है और इनको रीसेट कर देना है। इनको रीसेट करने के बाद यहाँ पे ऐप में हमें अपना ऐप है जिस ऐप में प्रॉब्लम आ रही है उसको सर्च कर लेना है। ऐप को मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया है। इसकी स्टोरेज पे आ जाता हूँ। स्टोरेज पे आने के बाद स्टोरेज का क्लियर कैच करना है। क्लियर डाटा मत करिएगा क्योंकि क्लियर डाटा से आपका जो सारे इंपॉर्टेंट फाइल्स हैं उसका डिलीट होने का रिस्क होता है। इसके बाद ऐप परमिशन पे आना है। ऐप परमिशन पे आने के बाद सारी जो परमिशन है उनको वन बाय वन इनेबल कर देना है और ध्यान रखना है कि कोई भी परमिशन यहाँ से डिनाई नहीं करनी है। वन बाय वन सारी परमिशन को इनेबल कर लेना है। इसके बाद अदर परमिशन का ऑप्शन देखेगा हमें यहाँ पे। तो अदर परमिशन पे जाने के बाद भी यहाँ पे सारी परमिशन देखेंगी, उनको इनेबल कर देना है। छः सात जो भी परमिशन देखेंगी उनको इनेबल कर लेना है। इसके बाद रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज का ऑप्शन देखेगा और यहाँ पे ये अगर ऑफ होगा तो इनको ऑन कर देना है। अगर ये ऑलरेडी ऑन है तो दो मिनट इनके लिए, दो मिनट के लिए इनको ऑफ करना है और फिर ऑन कर देना है। ये सब करने के बाद एक बार डिवाइस को रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद सारी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो को लाइक जरूर करें।